वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
Hello and welcome back to our channel study for civil services में आप सबका फिर से एक बार तहे दिल से स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। और ये भी आशा करती हूँ कि अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, इसका मतलब आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया। किस चैनल की बात कर रही हूँ मैं? study for civil services की बात कर रही हूँ। और अभी तक आपने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है, at the rate study for civil services को अभी ज्वाइन करें ताकि ये सारी वीडियोस, क्योंकि आपको पता होगा कुछ वीडियोस आ चुके हैं हमारे चैनल पर, उनके लिंक्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएँगे, तो अभी जाकर उसको ज्वाइन कर सकते हैं। फिलहाल आज के इस वीडियो की बात करें तो ecology और environment यानी कि पर्यावरण और पारिस्थितिकी के कुछ प्रश्नों को, यानी कि जो पिछले विगत वर्षों में हम कह सकते हैं जो आए हैं उनको देखेंगे, कुछ स्टैटिक पोर्शन को भी देखेंगे और यहाँ पर PYQs को हम देख रहे हैं उनके एक्सप्लेनेशन के साथ, और इसके इतर भी जो PYQ पूछा गया है उसके इतर भी जो आसपास की चीज़ें होंगी उनको भी समेकित रूप से करते हुए हम अपने टॉपिक वाइज आगे इसको करते जाएँगे। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। अभी तक आपने अगर हमारा कोई पेड ग्रुप ज्वाइन नहीं किया और आप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, चाहे वो UPPSC की तैयारी हो, ro aro की तैयारी हो, beo की तैयारी हो, उन सभी को इसके अतिरिक्त भी और अन्य एग्जाम्स की तैयारी के लिए आप हमारे पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, इन पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर कॉल डिटेल्स दिए गए हैं। जल्द से जल्द तैयारी के लिए, सही समय पर सुचारू रूप से, अनवरत रूप से तैयारी के लिए इनको कॉन्टैक्ट करें, यहाँ पर पूछें, डिटेल्स जानें, क्योंकि नए नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। अभी भी देरी ना करें, पीटीए भी है और आप अभी समय है उसकी तैयारी कर, कर सकते हैं सही तरीके से। अगर आप इस पीटी को निकालना चाहते हैं तो आज ही हमारे ग्रुप को ज्वाइन करें। हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल्स दिए गए हैं, उन पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आज के पहले प्रश्न की बात करते हैं। जैसा कि मैंने कहा, environment एंड ecology से संबंधित प्रश्नों को हम देखेंगे। पहला प्रश्न ही इस टॉपिक से, इस विषय से संबंधित है कि पर्यावरण से अभिप्राय क्या होता है। पहला कथन कहता है भूमि, जल, वायु, पौधों और पशुओं की प्राकृतिक दुनिया जो इनके चारों ओर अस्तित्व में है। दूसरा कथन कहता है उन संपूर्ण दशाओं का योग जो व्यक्ति को एक समय बिंदु पर घेरे हुए होती है। तीसरा कथन कहता है भौतिक, जैविकीय, सांस्कृतिक तत्वों की अंतःक्रियात्मक व्यवस्था को, व्यवस्था जो अंत संबंधित, अंततः संबंधित होते हैं। चौथा कथन है उपयुक्त सभी, यानी कि इस प्रश्न का उत्तर अगर देखा जाए तो ये सभी चीजें इसके अंदर समेकित होती हैं, इसीलिए इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा। यहाँ पर पर्यावरण ये सभी चीजों को सही रूप से परिभाषित करता है।
और यहाँ पर कह रहे हैं पृथ्वी पर पाए जाने वाले भूमि, जल, पेड़, पौधे, वायु, जीव जंतु का समूह जो हमारे चारों ओर है वो आपका पर्यावरण, सामूहिक रूप से पर्यावरण कहलाता है। और अगर हम पर्यावरण में और अंदर जाते हैं तो पर्यावरण ये अजैविक और जैविक संगठक आपस में अंतःक्रिया करते हैं, जिसको हम समझेंगे। और ये संपूर्ण प्रक्रिया एक तंत्र के रूप में, जिसे हम पारिस्थितिकी तंत्र के संदर्भ में समझेंगे, संचालित होती है, जिसे पारिस्थितिकी तंत्र के रूप में परिभाषित किया जाता है। पर्यावरण संरक्षण 1986 को जो आया था अधिनियम, इसके अनुसार पर्यावरण किसी जीव के चारों ओर तरफ घिरे हुए, चारों तरफ घिरे हुए भौतिक या जैविक दशाएं उनके साथ अंतःक्रिया को सम्मिलित करता है। ये इसने डेफिनेशन पर्यावरण की दी है, किसने? पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के द्वारा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। आ, इसमें देखेंगे एक चीज़ और है, जैसा कि मेरा मानना है ऐसा कि हर विषय को एक दूसरे के विषय के साथ स, स, आ, क्या कह सकते हैं, कंबाइन करके पढ़ें या कनेक्ट करके पढ़ेंगे तो और खूबसूरत स्पेसिफिक आपकी आंसर राइटिंग में वो खूबसूरती नज़र झलकेगी, समझ आएगा कि एग्जामिनर को कि हाँ आपने चीज़ों को सेपरेट सेपरेट नहीं किया बल्कि इंटरकनेक्ट करने की कोशिश की, जैसे कि उसका एक बहुत खूबसूरत उदाहरण यहाँ पर आपके समक्ष है। स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि कैसे हमने इन्वायरमेंट एंड ecology में कैसे पॉलिटी को संबंधित किया। ये तभी होगा जब आप सारी चीज़ों से अवगत होंगे, उसके सही नोट्स पढ़े होंगे, सही किताबें पढ़ी होंगी। तो सही नोट्स के लिए आप study for civil services का Telegram group at the rate study for civil services को ज्वाइन करें, कॉल डिटेल्स दिए गए वहाँ पर संपर्क करें, ठीक है। अब जैसे पॉलिटी में आप देखेंगे जो हमारे भारतीय संविधान का अनुच्छेद है 48 आ, वो क्या कहता है, कैसे पर्यावरण से संबंधित है, उसके अंतर्गत कहा गया है राज्य देश के पर्यावरण के संरक्षण और संवर्धन और वन तथा वन्य जीवों की रक्षा करने का प्रयास करेगा, 48 ए आर्टिकल कहता है। इसके बाद भारत का संविधान उसके पर्यावरण संबंधित कुछ इनडायरेक्ट और इनडायरेक्ट यहाँ पर हमें कुछ आर्टिकल्स इत्यादि देखने को मिलते हैं। जैसे प्रस्तावना के तहत आप देखेंगे, ठीक है, देखने को मिलता है। मूल अधिकारों के तहत अनुच्छेद जैसे 14, 19 और 21 का प्रयोग पर्यावरण संरक्षण के लिए किया गया है। आप ध्यान देंगे तो समझ पाएंगे, ठीक है। डीपीएसपी नीति निर्देशक तत्वों के तहत अनुच्छेद 47, 48 का काम संबंधित है, पर्यावरण से डायरेक्ट संबंधित है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट आप देखेंगे। मूल कर्तव्य फंडामेंटल ड्यूटीज के तहत आर्टिकल 51 ए का छह आप देखेंगे हमारे पर्यावरण से डायरेक्ट इनडायरेक्ट संबंधित है, ठीक है। वहीं संविधान का अनुच्छेद, ठीक है, अनुच्छेद यहाँ पर है, संविधान के अनुच्छेद, देखिए कभी-कभी क्या होता है टाइपिंग में एरर हो जाता है। संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए का छह आपका क्या कहता है, ये भारत के हर नागरिक का एक ड्यूटी बताता है कि वह प्राकृतिक वातावरण जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्यजीव हैं, उनकी रक्षा करें, उनका संवर्धन करें और प्राणी मात्र के प्रति घात भाव या हीन भावना घात भाव ना रखें।
ठीक है, तो ये सब क्या है आपके पॉलिटी के अंदर कुछ आर्टिकल्स हैं, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ आर्टिकल्स हैं जिनको डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इसके साथ पर्यावरण के साथ कनेक्ट करके बताया गया है। तो मेंस आंसर राइटिंग के लिहाज से ये पूरा ये पेज आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए या जाके इस तरह के आर्टिकल सर्च करिए और उसके उसको अपनी पर्यावरण के नोट्स पे, किताब पे वहाँ पर मेंशन कर लीजिए। ठीक है, अगला प्रश्न कहता है सामान्यतः पर्यावरण को निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है, निम्नलिखित में से कौन सा एक एक वर्गीकृत का अंश नहीं है? परिचालन पर्यावरण, भौतिक पर्यावरण, सांस्कृतिक पर्यावरण या जो जैविक पर्यावरण। इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा यहाँ पर? ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि परिचालन पर्यावरण जो है, देखेंगे कि पर्यावरण को जो है वर्गीकृत किया जा सकता है, लेकिन इसमें से उसका अंश नहीं है। भौतिक पर्यावरण है, सांस्कृतिक पर्यावरण है, जैविक पर्यावरण है। अब ये क्या है, क्यों ये एक दूसरे से भिन्न है, यहाँ पर हम समझते हैं। देखिए, सामान्यतः पर्यावरण को भौतिक पर्यावरण यानी कि फिजिकल Environment, कल्चरल Environment यानी कि सांस्कृतिक पर्यावरण और जैविक पर्यावरण यानी कि बायोलॉजिकल Environment में वर्गीकृत किया जाता है। तो ये तीनों में डिफरेंस क्या है, इसको समझिए। भौतिक पर्यावरण बच्चों क्या है, इसके अंतर्गत क्या होता है, भू आकृतियां, जलाशय, जलवायु, मिट्टी, चट्टाने, खनिज, ये सब आते हैं। वहीं सांस्कृतिक कल्चरल Environment के अंतर्गत अगर हम बात करें तो मानव निर्मित गतिविधियां यानी कि धर्म, नैतिकता, प्रथाएं, लोकाचार, विधि, व्यवहार, प्रतिमान, ये सारी गतिविधियां इसमें शामिल होती हैं। जबकि जैविक पर्यावरण में अगर हम बात करें, तीन पर्यावरण है। जैविक पर्यावरण के अंतर्गत वनस्पतियां, जंतु यानी कि मानव के साथ और सूक्ष्म जीव शामिल होते हैं। तो यहाँ पर आपने समझा कल्चरल Environment, फिजिकल Environment और ये जो आपका जैविक पर्यावरण है ये किस तरीके से आपस में एक दूसरे से भिन्न है और कैसे तीनों मिला के ये जो एलिमेंट्स हैं पर्यावरण को कंप्लीट करते हैं। स्पष्ट है? आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है वर्ष उन्नीस सौ, अ, नाइनटीन एटी सेवन, ठीक है, सतासी में, अ, संयुक्त राष्ट्र में पर्यावरण से संबंधित एक प्रतिवेदन यहाँ पर जो है सबमिट किया गया। इसके उपरांत धारणीय विकास, जिसको हम सतत विकास यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं, as you can seen here, की चर्चा हुई। वह प्रतिवेदन था, तो वो जो रिपोर्ट थी, प्रतिवेदन मतलब रिपोर्ट थी, वो किसके अंतर्गत लाया गया था? जलवायु परिवर्तन पर पहला प्रतिवेदन, आवर कॉमन फ्यूचर, जलवायु परिवर्तन पर दूसरा प्रतिवेदन, पांचवा मूल्यांकन प्रतिवेदन। तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन बी होगा आपका, आवर कॉमन फ्यूचर। ठीक है, आइए इसको समझते हैं क्या है ये प्रश्न, क्या कह रहा है, इसके इर्द गिर्द और चीजें क्या हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो है ये देखिए, world commission on environment and development के द्वारा वर्ष 1987 में एक रिपोर्ट प्रकाशित की गई जिसका नाम था आवर कॉमन फ्यूचर, यानी कि जिसे ब्रंटलैंड रिपोर्ट में के नाम से जाना जाता है, जिसके अनुसार सतत विकास से मतलब क्या होता है यहाँ पर उसको डिफाइन किया गया सस्टेनेबल डेवलपमेंट को। ऐसे विकास से जो भावी पीढ़ियों की ज़रूरतों को, इसको इससे समझिए, जो चीज़ आज हम कंज्यूम कर रहे हैं उसका कंजप्शन कुछ इस प्रकार से हो कि आने वाली भविष्य की जो भावी पीढ़ियां हैं वो भी इसका उपभोग कर सके, उपयोग कर सके। तो this is called sustainable development, यानी कि वर्तमान समय की आवश्यकताओं को बिना डिस्टर्ब किए फ्यूचर के जो जनरेशन आने वाली है उनके लिए भी उसको बचा के रखा जा सके। समाज का सतत विकास तभी सुनिश्चित हो सकता है जबकि आर्थिक गतिविधियां और मानव कल्याण के समर्थन के लिए आवश्यक जैव भौतिक और सामाजिक परिस्थितियाँ परिस्थितियाँ पीढ़ी दर पीढ़ी पोषित और संग्रहित की जा सके। इस प्रकार प्रश्न में कथन ए और कारण दोनों सही है, कथन और कारण सही व्याख्या यहाँ पर करते हैं, ठीक है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहने का मतलब ये है कि ये दूसरे उससे संबंधित है। यहाँ पर जो sustainable development world commission on environment report की बात करें वो ये है। अब इस प्रश्न का उत्तर पता चल गया। कहने का मतलब यहाँ पर ये कि अब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट को होलिस्टिक तरीके से समझने का प्रयास करेंगे कि अगर आपसे ये प्रश्न और तरीके से पूछा जाए तो आपकी रेंज से बाहर ना हो सके। अब उस प्रश्न से इतर हम समझते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट की सही डेफिनेशन जो ब्रंटलैंड रिपोर्ट के अनुसार है वो ऐसे विकास जो भावी यानी कि भविष्य में जो जनरेशन आ रही है, भावी पीढ़ियों की ज़रूरतें पूरी करने की योग्यता को प्रभावित किए बिना प्रेजेंट टाइम की जो जितनी आवश्यकता है उनको पूरा कर सके, उसे हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं। ठीक है, अब क्या हुआ, सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर केंद्रित कुछ सम्मेलन भी हुए। भाई इतने बड़े उसकी सस्टेनेबल डेवलपमेंट के इतने बड़े जो है उसकी बात कर रहे हैं, तो उसको सेव करने के लिए, उसको चलाने के लिए, उसको कैसे हम संरक्षित रख सकते हैं, इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए कुछ सम्मेलन लाए गए। जैसे पृथ्वी सम्मेलन सबसे पहले 1992 में हुआ, एजेंडा 21 के नाम से जानते हैं, जिसको रियो घोषणा कहते हैं, और सतत विकास के लिए प्रतिपूर्ण समर्थन आपका ये था। फिर जोहान्सबर्ग में सम्मेलन 2002 में हुआ, अन्य नाम इसे रियो प्लस ट्वेंटी कहा गया, रियो प्लस टेन कहा गया, आफ्टर टेन ईयर्स के हुआ। प्रमुख मुद्दा इसका भी सतत विकास था, ठीक है। पृथ्वी सम्मेलन 2012 में हुआ, रियो प्लस ट्वेंटी इसको कहा गया, ठीक है। रियो प्लस ट्वेंटी देखेंगे, फिर 20 साल बाद ये हुआ 2012 में। जारी घोषणा पत्र का शीर्षक था फ्यूचर वी वांट, क्या था, द फ्यूचर, यहाँ पर द होगा, द फ्यूचर वी वांट, ठीक है, द फ्यूचर वी वांट इसका टाइटल था। अब इसके बाद इस सबका जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, इस शब्द का सबसे पहले प्रयोग कब किया गया, तो अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ यानी कि आईयूसीएन। अभी जब हम और इसमें प्रश्नों को पढ़ेंगे तो आईयूसीएन, रेड लिस्ट इत्यादि को भी हम अच्छे से कवर करेंगे। इसने अपनी रिपोर्ट जा, जारी की विश्व संरक्षण रणनीति में। इस शब्द की व्याख्या 1987 में, जैसा कि अभी हमने आगे पढ़ा था। इस पर्यावरण एवं विकास और विश्व आयोग डब्ल्यूसीईडी ने अपनी पहली रिपोर्ट ब्रंटलैंड रिपोर्ट जारी की, जिसमें कहा आवर कॉमन फ्यूचर, कि हमारा साझा भविष्य। अब ये नहीं है ना इसमें सारे देशों को शामिल किया गया जो जो देश थे, लेकिन ये नहीं ना कि इस देश का पर्यावरण अलग है उसका पर, ये तो होलिस्टिक पूरी पृथ्वी की बात की जा रही है, इसलिए आवर कॉमन फ्यूचर की बात की गई। उद्देश्य क्या था इसको बनाने का, प्राकृतिक संसाधनों का न्याय संगत उपयोग, संरक्षण और उचित प्रबंधन किया जाए कि नेचुरल रिसोर्सेज का इतना ज़्यादा कंजप्शन ना हो जाए कि सारा हम ही ग्रहण कर लें और आने वाले टाइम पे कुछ भी ना बचे। तो इस चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आवर कॉमन फ्यूचर की बात यहाँ पर की गई। स्पष्ट हो गया है यहाँ तक, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से एक को कथन ए और दूसरे को कारण आर कहा गया है। कथन ए क्या कहता है? सतत विकास मानव समाज का कल्याण के लिए महत्वपूर्ण है, स्पष्ट है। कारण आर क्या कहता है? सतत विकास से मतलब ऐसा होता है कि ऐसे विकास से है जो भावी पीढ़ियों की जरूरतें पूरी करने की योग्यता को प्रभावित किए बिना वर्तमान समय की आवश्यकताएँ पूरी करे। इसमें से सही उत्तर चुनना है। एक्चुअली इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन ए होगा, क्योंकि दोनों ही कथन पूरी तरह से सही है, दोनों कथन इंडिविजुअली करेक्ट भी हैं और एक दूसरे की सही व्याख्या भी मिलजुल कर करते हैं, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, वही चीज यहाँ पर दी गई है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित घटनाओं को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूट का सही तरह से उत्तर देना है, सही उत्तर देना है। रियो पृथ्वी शिखर सम्मेलन, ब्रंटलैंड आयोग रिपोर्ट का प्रकाशन, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का प्रवर्तन, the limited to growth report का प्रकाशन। नीचे दिए गए कूट का सही प्रयोग करना है, मतलब सही कालक्रम के अनुसार इनको व्यवस्थित करना है। ठीक है, तो सही कालक्रम इनका क्या है? The limited to growth report प्रकाशन 1972 में आया, ब्रंटलैंड आयोग रिपोर्ट का प्रकाशन 1987 में आया, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का प्रवर्तन 1989 में, रियो पृथ्वी शिखर सम्मेलन 1999, 1992 में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि डायरेक्ट इससे भी प्रश्न बन सकते हैं। ठीक है, डायरेक्ट इससे प्रश्न बनेगा मैच द फॉलोइंग में। इस प्रश्न का उत्तर क्या हुआ? ऑप्शन बी हो गया। समझ गए ना क्या क्रम है, इसको यहाँ पर आप एक्सप्लेनेशन के थ्रू स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जैसे ठीक लगे याद करने की कोशिश करिएगा। अगला प्रश्न है, धारणीय विकास किसके उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय? धारणीय विकास भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, सतत विकास है, संपोषित विकास की बात करता है। ठीक है, एक ही चीज है। प्राकृतिक संसाधन, भौतिक संसाधन, औद्योगिक संसाधन, सामाजिक संसाधन। तो आपका धारणीय विकास की जो अवधारणा है, इसमें प्रेजेंट टाइम में आप देखेंगे प्राकृतिक संसाधनों का न्याय संगत उपयोग की बात करता है, क्योंकि नेचुरल रिसोर्सेज का सही कंजप्शन की यहाँ पर बात की गई है। यही आपका जो है धारणीय विकास का सही मतलब है। क्लियर है? आगे बढ़ते धारणीय विकास मतलब समझ रहे हैं ना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का ही दूसरा नाम जो है धारणीय विकास है। वर्षा की मात्रा निर्भर करती है हवा के दबाव पर, वायुमंडल की नमी पर, जल चक्र पर, तापक्रम पर। क्या होगा इसका आंसर? ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि वायुमंडल की नमी पर, यानी कि ह्यूमिडिटी इन एटमॉस्फेयर पर निर्भर करता है। इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन बी होगा। ठीक है, सभी प्रकार की वर्षा की मात्रा जो है बूंदाबांदी, बर्फबारी, वायुमंडल में नमी की मात्रा की बढ़ोतरी से ही बढ़ जाती है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न है, अपक्षय का विचार संबंधित है। The idea of weathering is related to पृथक हुए पदार्थों का संग्रह, मौसम में दैनिक परिवर्तन, एक प्राकृतिक क्रिया जो चट्टानों को सूक्ष्म कणों में, ठीक है, विभक्त करती है। उपयुक्त में से कोई नहीं। इससे क्या समझ आ रहा है? ऑप्शन सी आपका इस प्रश्न का उत्तर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अपक्षय, किसी चीज का टुकड़ों में टूटना, चट्टानों का सूक्ष्म कणों में टूटना, ठीक है, वो चीज है यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या क्या है, जिसके अंतर्गत चट्टानें विघटन यानी कि वियोजन द्वारा ढीली पड़कर विदीर्ण होकर अलग होकर अगले अपने स्थान पर बिखर जाती हैं, यह आपका, आपका अपक्षय कहलाता है।
निम्नलिखित में से किस एक का संबंध पर्यावरण सुरक्षा से नहीं है? ध्यान देना है। मैंने कहा जब ऐसे प्रश्न आए जहाँ पर सही नहीं के बारे में पूछा जाए तो यहाँ विशेष तौर पे आप हाईलाइट कर लीजिएगा पहले, ताकि जब उत्तर दें तो दिमाग में रहे कि सही पूछा गया है कि नहीं पूछा गया है। क्लियर है? निम्नलिखित में से किस एक का संबंध पर्यावरण सुरक्षा से नहीं है? धारणीय विकास, गरीबी कम करना, वातानुकूलन, कागज कागज के थैलों का प्रयोग करना। ऑप्शन बी आपका करेक्ट होगा, गरीबी कम करना। ठीक है, पर्यावरण सुरक्षा से डायरेक्टली संबंधित नहीं है, हम ये कह सकते हैं। आइए समझते हैं कैसे। धारणीय विकास कागज के थैलों का प्रयोग कर, करने के लिए कहता है ताकि पर्यावरण को सुरक्षित किया जा सके। तभी पॉलीबैग इत्यादि को जो है बैन करने की बात करते हैं क्योंकि सौ सौ साल तक वो हमारे Environment पर रहते हैं। वातानुकूलन का पर्यावरणीय सुरक्षा के नकारात्मक पहलू से संबंध है, जबकि गरीबी कम करना पर्यावरण पर नकारात्मक और सकारात्मक दोनों इफेक्ट डालते हैं। और दूसरे दृष्टिकोण से देखा जाए तो गरीबी का पर्यावरण से इनडायरेक्ट जो है रिलेशन होता है, जबकि धारणीय विकास, सतत विकास यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट, कागज के थैलों का प्रयोग और वातानुकूलन का पर्यावरण से प्रत्यक्ष संबंध है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा, क्योंकि पर्यावरण से डायरेक्टली संबंध गरीबी कम करना नहीं है। यहाँ तक स्पष्ट है? आगे बढ़े, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखते हैं कि नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें आपको आवाज मेरी प्रॉपर आ रही है। नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें एक को कथन ए और दूसरे को कारण आर कहा गया है। सतत विकास मानव समाज के कल्याण के लिए महत्वपूर्ण है, बिल्कुल सही है। सतत विकास से मतलब ऐसे विकास से है जो भावी पीढ़ियों की जरूरतें पूरी करने की योग्यता को प्रभावित किए बिना वर्तमान समय की आवश्यकताओं को पूरी कर सके, बिल्कुल करेक्ट है। दोनों कथन ठीक है। आइए देखते हैं इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। ये इंग्लिश में यहाँ पर दिया गया है, वहां जगह नहीं थी इसलिए यहाँ पर लिखा गया है। इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। ए और दो कथन से, दोनों कथन सही है, आर एक ही सही व्याख्या भी करता है, दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर समझते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है, आ, ये सतत विकास लक्ष्य जो है इसको देख लेते हैं एक बार। सबसे पहले प्रस्तावित हुआ था 2012 के रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन में। इसका निर्धारण संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ के द्वारा किया गया था। लक्ष्य क्या है सतत विकास को प्राप्त करने का? वर्ष 2015 से जब शुरू हुआ और 2023 तक के बीच में इसको प्राप्त करना है सतत विकास के लक्ष्य को। ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के 17 गोल्स हैं, इसको यहाँ पर समझिए। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के 17 गोल हैं जिनको 2030 तक सभी को कंप्लीट करना है, जिन जिन देशों ने कहा है। ठीक है, अब यहाँ पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट के 17 गोल हैं, जैसे नो पॉवर्टी, पहला गोल कहता है नो पॉवर्टी। देखिए इसको याद करने का बहुत सिंपल तरीका है, कभी मौका मिलेगा या आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा अगर जरूरत लगी तो 15-20 मिनट या आधे घंटे का एक वीडियो बना दूंगी जिसमें आपको क्विक ऐसे याद हो जाएगा और आप कभी नहीं भूलेंगे। मैं पूछूंगी रैंडम एस डी जी सिक्स क्या कहता है, मैं रैंडम पूछूंगी एस डी जी सेवनटीन क्या कहता है, अचानक से पूछेगा आपसे कोई कि एस डी जी आठ क्या कहता है, आप तुरंत बता देंगे बिना सोचे उसमें, क्योंकि बहुत जल्दी याद करने की ट्रिक है। तो यहाँ सत्रह गोल दिए गए। पहला गोल कहता है नो पॉवर्टी, दूसरा जीरो हंगर, तीसरा good health and wellbeing, fourth quality education, gender equality, six कहता है clean water and sanitation, seventh है आपका affordable and clean energy, eight decent work and economic growth, nine industry innovation and infrastructure, ten reduced आपका जो है इनइक्वालिटी की बात करता है। इसके बाद है sustainable cities and communities, responsible consumption and production, thirteen कहता है climate action, fourteen life below water, fifteenth life on land, sixteen कहता है peace justice and strong institutions, seventeen partnerships for the goal. तो सेवनटीन आपके एस डी जीज हैं जिनको बहुत कोई याद किया जा सकता है। आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको वो ट्रिक सीखनी है, अगर सीखनी है तो हम देखेंगे कि जल्द से जल्द उसको वीडियो को डाला जा सके। अगर चैनल पे नहीं है तो दिया जाएगा, नहीं तो आप चैनल पे जाकर देख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत के धारणीय विकास लक्ष्य सूचकांक दो हज़ार उन्नीस बीस के शीर्ष पांच राज्यों की सूची में नहीं है? अब देखिए ये पुराना डाटा है ना, क्योंकि हम PYQ पढ़ रहे हैं। यहाँ पर इस प्रश्न को लाने का सिर्फ संदर्भ इतना है कि आप समझें कि जब आपको कोई current affairs जो study for civil services पे के चैनल पर आता है तो उसको ध्यान से सुने, क्योंकि current affairs के इंडेक्स से डायरेक्टली ऐसे प्रश्न पूछते हैं। तो इस प्रश्न को लाने का कॉन्टेक्स्ट मात्र इतना है कि आप इस प्रश्न की प्रकृति को समझें कि ऐसे प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं, तो आपको ऐसे TOPIC भी current affairs से क्या करने हैं, कवर करने हैं। कहाँ से कवर करेंगे आप? study for civil services के यूट्यूब चैनल में आपको current affairs अपडेटेड हर दिन आपको देखिए मिलेगा। मंथली आप मंथली जाके उसे देखिए, पापा वीडियो कितना कुछ पड़ा हुआ है, मतलब कहीं और भटकने की जरूरत ही नहीं है। एक ही प्लेटफॉर्म वन, मतलब कहते हैं ना वन जो है एक स्टेशन है, तो यहाँ पर सब कुछ मिलेगा आपको। गुजरात, हिमाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उन्नीस बीस की बात कर रहे हैं। इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन ए। उस वक्त कहते हैं उन्नीस बीस के शीर्ष पांच राज्यों में गुजरात नहीं था इसमें। इसके बाद यहाँ पर 2020 में टॉप फाइव state और ये कुछ इस तरीके से केरला, हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, गोवा, कर्नाटक। रिसेंट में आप जाके एक बार देख लीजिएगा, current affairs से अपडेट करिएगा इसको, जब भी पढ़े इसको अपडेट कर लीजिएगा कर लीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सतत विकास लक्ष्य यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल भारत में 2030 तक सभी के लिए पानी की उपलब्धता और इसके स्थायी प्रबंधन को लक्षित करता है? अभी हमने देखा था ना कौन सा करता है, S D G six, seven, eight और नाइन कौन करता है? इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा option A, S D G six जो है पानी की उपलब्धता और इसके स्थायी प्रबंधन को लक्षित करता है एस डी जी सिक्स, ठीक है। और इसमें सभी के लिए पानी और स्वच्छता की उपलब्धता की बात की गई है, टिकाऊ प्रबंधन सुनिश्चित करता है। और आज दो दशमलव दो अरब लोगों के पास सुरक्षित रूप से प्रबंधित पेयजल पहुंच नहीं पहुंचा नहीं है और टू फोर पॉइंट टू अरब से अधिक लोगों के पास सुरक्षित रूप से प्रबंधित स्वच्छता का अभाव है। तो सत्रह जो है यूएनओ के द्वारा एसडीजी दिए गए हैं, इनकी पहचान जिन्हें 2030 तक साकार किया जा सकता है, किया जाएगा।
ठीक है, वर्तमान में जनसंख्या के सुखों का परित्याग किए बिना भविष्य के लिए ऊर्जा और अन्य संसाधनों की बचत निम्न में से किसकी अवधारणा परिभाषित करता है? देखिए, समझिए, प्रेजेंट टाइम में जनसंख्या के किसी भी सुखों का परित्याग किए बिना भविष्य के लिए ऊर्जा कर क्या बोलता है? संपोषणीय विकास, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट। एक और नया शब्द मिला, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को संपोषणीय विकास भी कहते हैं। ये किसको परिभाषित कर रहा है? ऑप्शन सी को परिभाषित कर रहा है, है ना। यही चीज हम कब से पढ़ते आ रहे हैं ना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, धारणीय विकास, संपोषणीय विकास, सतत विकास, ये सब एक ही टर्म है, अलग-अलग स्वरूप से अलग-अलग तरीके से दे दिए गए और हमें कंफ्यूज करने के लिए बोला गया है। तो कंफ्यूज नहीं होना, उसके मर्म को समझना, उसके अर्थ को समझना है। अगला है पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव आयोजित हुआ था 2005 में, 2000 में, 1999 में, 1997 में। तो अर्थ समिट फाइव कब हुआ था? प्लस फाइव आपका ऑप्शन डी यानी कि 1997 में हुआ था। इससे हमने ये समझ लिया, आगे की कहानी को हम यहाँ समझते हैं। 1992 में विश्व भर के नेता ब्राजील के शहर रियो डी जेनेरियो पृथ्वी सम्मेलन में एकत्र हुए और ठीक पांच वर्षों के बाद 23 से 27 जून 1997 में मध्य न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एक विशेष बैठक आयोजन की, जिसे रियो प्लस फाइव के नाम से, यानी कि पांच वर्षों 1992 के बाद 1997 प्लस फाइव, ये बैठक एजेंडा 21 को लागू करने की दिशा में उठाए गए कदमों का मूल्यांकन के लिए बुलाई गई थी। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ चीजें हैं इससे संबंधित हम पढ़ लेते हैं। जो सम्मेलन है हमारे पृथ्वी सम्मेलन, जैसे हमने आगे भी पढ़ा था, रियो पृथ्वी शिखर सम्मेलन 1992 में हुआ। इसका आयोजन स्थल क्या था, याद कर लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ठीक है, इसको मैं टेन स्टार दूंगी ना तो कम नहीं होगा। Most important, most most important चीज है, इसको रट लेना है, समझ लेना है। ठीक है, पृथ्वी शिखर सम्मेलन वर्ष 1992 में आयोजन स्थल क्या था? रियो डी जेनेरियो, ब्राजील। समय अवधि क्या थी? 3 से 14 जून 1992 को हुआ। स्पष्ट है। रियो प्लस टेन यानी कि पृथ्वी प्लस टेन सम्मेलन 2002 में हुआ, जस्ट टेन इयर्स के बाद। इसका आयोजन स्थल क्या था? जोहान्सबर्ग, दक्षिण अफ्रीका में 2002 में हुआ। रियो प्लस फाइव पृथ्वी प्लस फाइव सम्मेलन 1997 में, ठीक है, इसके बाद जस्ट 1997 में हुआ। आयोजन स्थल न्यूयॉर्क, संयुक्त राज्य अमेरिका। समय अवधि 23 से 27 जून 1997। उद्देश्य क्या था? मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसके पीछे का उद्देश्य होगा ना भाई, सम्मेलन का कोई उद्देश्य होता है, तो क्या उद्देश्य था? एजेंडा 21 को लागू करने की दिशा में उठाए गए कदमों का मूल्यांकन करना था। इसके बाद आता है रियो प्लस ट्वेंटी, जस्ट 10 साल बाद आप देखेंगे 2012 में पृथ्वी प्लस ट्वेंटी सम्मेलन आया। क्या आया, क्यों हुआ? रियो डी जेनेरियो ब्राजील में हुआ, 2012 में हुआ। उद्देश्य क्या था? मोस्ट इंपॉर्टेंट, पृथ्वी सम्मेलन की 20वीं तथा 2002 में जोहान्सबर्ग में हुए सतत विकास सम्मेलन को 10वीं वर्षगांठ मनाने के लिए जारी घोषणा पत्र का शीर्षक द फ्यूचर वी वांट कहा यहाँ पर दिया गया टाइटल। ठीक है, इसको याद कर लेंगे, इसको मैं यहाँ पर रफ कर दूं, ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा बहुत अच्छे से, जब भी आप पढ़ेंगे PYQs जो यहाँ करा रही हूँ उसके थ्रू ही कर लीजिए, आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके इर्द गिर्द ही आपको मोस्टली क्वेश्चन दिखेंगे। इसके साथ साथ आप हमारे नोट्स पढ़िए, उससे बाहर आपको प्रश्न इस तरीके से नहीं देखने को मिलेंगे, चाहे वो current affairs का ही क्यों ना हो। ठीक है, ये दा, ये दावा करते हैं हम। मोस्टली आप देखेंगे कितने प्रश्न हमारे ही हमारे ही जो है इंस्टीट्यूट से देखने को मिलते हैं, हमारे ही पढ़ाए हुए टॉपिक से देखने को मिलते हैं। आप ये सिर्फ बातें नहीं है, इसके स्क्रीनशॉट्स भी ज्ञान सर ने अपने टेलीग्राम चैनल पर डाले हुए हैं, तो जाके देखिए कितने सिलेक्शन हुए हैं ना। भारत भारत में पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष में पारित हुआ था? 1980, 1986, 1992, 1994। तो ये कब हुआ था? आपका इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन सी 1992 में हुआ था। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, पर्यावरण के परीक्षण और संरक्षण के लिए एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 पारित हुआ, जिसे छाता विधान, जिसे अम्ब्रेला लेजिस्लेशन के रूप में जाना जाता है। वहीं 1972 में स्टॉकहोम में आयोजित संयुक्त राष्ट्र के प्रथम मानव पर्यावरण सम्मेलन के निर्णयों को कार्यान्वित करने के उद्देश्य से भारत सरकार ने पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 पारित किया, जिसने आपने देखा होगा, मैंने स्टार्टिंग बताया था, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की परिभाषा भी दी थी। ठीक है, अगला प्रश्न क्या कहता है यहाँ पर, कह रहे हैं निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारत सरकार द्वारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया? 1982, 1986, 1990, 1992। In which of the following years the Environment Protection Act passed by the Government of India? तो which one is correct? Option B, that means 1986। अभी हमने पढ़ा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम भारत सरकार ने कब इसे पारित किया? 1986 में पारित किया था। ठीक है, और यहाँ पर आपने देखा 1972 में स्टॉकहोम में स्टॉकहोम में आयोजित संयुक्त राष्ट्र के प्रथम मानव पर्यावरण सम्मेलन के निर्णयों को कार्यान्वित करने के उद्देश्य से भारत सरकार ने पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 यहाँ पर पारित किया था। ठीक है, अगला प्रश्न क्या कहता है, इको मार्क प्रतीक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, किससे कनेक्टेड है ये? सर्वोच्च गुणवत्ता की सामग्री से, पर्यावरण के लिए सुरक्षित सामग्री से, निर्यातित सामग्री से, आयातित सामग्री से। The symbol of Ecomark related which of the following goods of the best quality, safe goods for environment, exported goods, imported goods. तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, पर्यावरण से सुरक्षित सामग्री से है। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर हो जाएगा। क्लियर है? देखिए, है ना, भारतीय उत्पादों को दिया जाता है प्रमाण पत्र जो पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण होते हैं। अगला प्रश्न है, 1962 में प्रकाशित पुस्तक साइलेंट स्प्रिंग, जिससे विश्व के पर्यावरणीय आंदोलन को गति मिली, इसके लेखक है Caroline Merchant, Karl Marx, Rachel Carson, Rajagopalan. तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ऑप्शन बी होगा, यानी कि कार्ल मार्क्स जो है साइलेंट स्प्रिंग, जिसे विश्व पर्यावरणीय आंदोलन को गति मिली, इसके लेखक हैं ये। और ये संरक्षणविद रेचल कार्सन रहे हैं, अमेरिकी जीव विज्ञान लेखिका। ये पुस्तक 1962 में प्रकाशित हुई थी। ठीक है, अमेरिकी जीव विज्ञान संरक्षण रेचल कार्सन रहे हैं।
अच्छा माफ़ी चाहती हूँ, इसमें रेचल कार्सन है। एक्चुअली ये ऑप्शन बी नहीं, इसमें या तो ऑप्शन गलत है, ऑप्शन बी नहीं बल्कि ऑप्शन सी होगा। रेचल कार्सन है भाई, मुझे लगा ये रेचल कार्सन थे ये तो। ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन सी है। ठीक है, option C is the correct answer. Clear है? एक्सप्लेनेशन में देखिए यहाँ पर इनका नाम जो है दिया गया है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, बीसवीं सदी के 80 के दशक के मध्य विकास के नकारात्मक पक्षों पर विस्तार से चर्चा की गई, निम्नलिखित में से कौन उनमें से महत्वपूर्ण नहीं था? प्राकृतिक संसाधनों का क्षरण, पर्यावरण प्रदूषण, राजनीति एवं विकास, जन सामान्य का विस्थापन और पुनर्वास, ठीक है, displacement and rehabilitation, rehabilitation of masses. इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि राजनीति और विकास जो है इनमें से ये महत्वपूर्ण नहीं था। ठीक है, और बीसवीं सदी के 80 के दशक के मध्य विकास के नकारात्मक पक्षों पर विस्तार से चर्चा की गई है। प्राकृतिक संसाधनों का क्षरण, पर्यावरण प्रदूषण, जन सामान्य का विस्थापन, पुनर्वास, ये सभी विषय थे, लेकिन राजनीतिक एवं विकास पर इस तरह की कोई भी विषय पर चर्चा नहीं की गई थी। स्पष्ट है? आगे बढ़ते हैं। समृद्धि की सीमा की आवश्यक अवधारणा का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? क्लब ऑफ रोम, ब्रंटलैंड आयोग, यूनेस्को, एजेंडा 21। तो ये किया गया था आपका ऑप्शन ए, यानी कि क्लब ऑफ रोम के द्वारा समृद्धि की सीमा की अवधारणा का प्रतिपादन किया गया था। और यहाँ पर दिया गया है 1968 में 10 देशों के 30 व्यक्तियों का एक ग्रुप बनाया गया, जिसमें वैज्ञानिक, शिक्षक, अर्थशास्त्री, मानवतावादी, प्रशासक आदि इसमें शामिल थे। और रोम के एकेडमिया डी लिंसी, ठीक है, एकेडमिया डी लिंसी में एक बैठक हुई। इस बैठक से ही क्लब ऑफ रोम का विकास हुआ और इसी क्लब ऑफ रोम के द्वारा ही द लिमिट्स टू ग्रोथ का प्रतिपादन किया गया। ठीक है, अगला प्रश्न है, अधोलिखित कथनों पर विचार करते हुए नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनना है। कथन ए और कारण आर क्या कहते हैं? कथन ए कहता है भारत एक नगरीय जनाधिक्य वाले देश का उदाहरण है। भारत के अधिकांश बड़े नगरों में पर्याप्त अवस्थापन का अभाव है। ठीक है, दोनों कथन ठीक है, क्या है देखते हैं। इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन डी, ए गलत है लेकिन आर सही है। ए गलत है, नगरीय जनाधिक्य वाला देश है नहीं, जबकि ग्रामीण जनाधिक्य वाला देश है। दूसरा कथन ठीक है। आइए समझते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखेंगे 2011 की जो जनगणना है इसके आंकड़ों के अनुसार देश की लगभग 180 करोड़ की आबादी, 83.4 करोड़ लोग गाँव में और 37.7 करोड़ लोग शहरों में निवास करते हैं। ठीक है, अब जैसे आप देखेंगे यहाँ पर क्या है कि भारत अभी भी विकसित देशों जैसे कि हांगकांग, सिंगापुर से बहुत पीछे है, जहाँ की नगरीय जनसंख्या 100% है। अतः प्रतिशतता के आधार पर हम देखें तो विकसित देश के उदाहरण में शामिल अभी नहीं है। फिर भी भारत में नगरीकरण की प्रवृत्ति अब काफी तेज से देखने को मिल रही है। भारत के अधिकांश बड़े नगरों में पर्याप्त अवस्थापना का अभाव, यहाँ पर अवस्थापना का अभाव है। हालाँकि नगरीकरण के इस तेज प्रवृत्ति की तुलना में शहरी सुविधाओं जैसे बिजली, पानी, शौचालय, परिवहन, इसकी उपलब्धता हमें नहीं देखने को मिलती है। अपने आसपास देखेंगे शहरों में, है ना, जिससे शहरों में समस्याओं का जनाधार बनता जा रहा है। इसीलिए कथन एक गलत था जबकि कारण आर सही था।
क्लियर है? अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी निम्नलिखित के बीच परस्पर संबंध का अध्ययन है, जीव और वातावरण, मृदा और जल, मनुष्य और वन, पति और पत्नी। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा, समझिए। जीव और वातावरण के संबंधित पारस्परिक संबंध का अध्ययन है पारिस्थितिकी। और यहाँ पर जो जीव विज्ञान की शाखा है, जिसमें जीव समुदायों और उनके वातावरण के मध्य परस्पर संबंध का अध्ययन करता है और जीव और उसके बाहरी वातावरण के बीच एक सक्रिय संबंध उत्पन्न करता है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न है, अधोलिखित में से कौन सा जीव जैव मंडल तक जैविक संगठन का सही क्रम है? जनसंख्या, पारिस्थितिकी तंत्र, समुदाय या भूदृश्य? आइए देखिए, इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन सी होगा, जनसंख्या, फिर समुदाय, फिर पारिस्थितिकी तंत्र, फिर भूदृश्य। ऐसे समझते हैं। क्या है यहाँ पर? एक ही जाति के जीवधारियों की संख्या को उनकी जनसंख्या कहा जाता है। ठीक है, दो या दो से अधिक जातियों की जनसंख्या को मिलाकर समुदाय बनता है और कई समुदायों को मिलाकर पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करते हैं और एक निश्चित या भूदृश्य एक या अधिक पारिस्थितिकी तंत्र पाए जा सकते हैं। ठीक है, तो सही क्रम क्या है? जनसंख्या, समुदाय, पारिस्थितिकी तंत्र और निश्चित क्षेत्र या भूदृश्य। क्लियर है? अगला प्रश्न है, इकोसिस्टम के संबंध में निम्नलिखित क्या सत्य है? प्राथमिक उपभोक्ता उत्पादक पर न्यूनतम रूप से आश्रित हैं, प्राथमिक उपभोक्ता उत्पादकों से संख्या में अधिक होते हैं, उत्पादक प्राथमिक उपभोक्ता से अधिक हैं, द्वितीयक उपभोक्ता अधिकतम होने के साथ साथ बहुत ही शक्तिशाली हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि उत्पादक प्राथमिक उपभोक्ता से ज्यादा है। ठीक है, यहाँ पर वही है ना कि आ, क्या होता है, पोषण स्तर में, हर पोषण स्तर में जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे ऊर्जा का स्तर और आपका जो है ह्रास होता रहता है। जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे उसमें प्रत्येक पोषण पर ऊर्जा का ह्रास कम होने लगती है और इसी संख्या में प्राथमिक उपभोक्ता यानी कि शाकाहारी से अधिक होती है और पारिस्थितिकी तंत्र में शाकाहारियों की संख्या मांसाहारियों से ज्यादा होती है। ठीक है, अगला प्रश्न क्या कहता है आज का? निम्नलिखित दो कथन दिए गए जिनमें से एक को अभिकथन ए, दूसरे को कारण आर कहा गया है। कथन क्या कह रहा है ए और कारण क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा। पारिस्थितिकी तंत्र के विविध अवयव आपस में एक दूसरे पर निर्भर करते हैं, मानव क्रियाओं से वातावरण प्रभावित होता है। ये रहा आपका इंग्लिश का वर्जन इसका। इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन डी होगा यहाँ पर। ए गलत है लेकिन आर सत्य है। ठीक है, कैसे है आइए उसको समझते हैं हम यहाँ पर। देखिए, एक पारिस्थितिक तंत्र के कई सारे अवयव आपस में काम करते हैं, एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। पारितंत्र जैविक और अजैविक घटकों से मिलकर बनी हुई रचना है। पारिस्थितिकी तंत्र में अजैव तत्वों के जैविक प्रवस्थापना में परिवर्तन, इन जैविक तथ्यों के अजैविक रूप में पुनर्गमन के प्रारूप को जैव भूरासायनिक चक्र कहते हैं। विकल्प जी ठीक है, यहाँ समझिए, पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक और अजैविक घटक हैं। जैविक घटक में उत्पादक, उपभोक्ता अपघटन करता है। उपभोक्ता में कौन कौन? प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता, तृतीय उपभोक्ता। क्लियर है। अजैविक घटक में आर कार्बनिक तत्व आते हैं, कार्बनिक तत्व आते हैं, जलवायु आता है। इसको यहाँ यहाँ समझिए, क्या स्पष्ट हो रहा है ये?
ये इसके घटक हैं, अजैविक घटक, जैविक घटक। अजैविक घटक में जैसे भौतिक कारक कौन कौन से हैं, कार्बनिक पदार्थ क्या है, कार्बनिक पदार्थ क्या है। जैसे कि भौतिक कारक में क्या क्या है, तापमान, आर्द्रता, प्रकाश, वायुमंडलीय दाब, ठीक है। अकार्बनिक पदार्थ में जल, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, गैसें, ये सब चीजें हैं। कार्बनिक पदार्थ में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, ठीक है। जैविक घटक में आप देखेंगे उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक है। जैसे कि उत्पादक में हरे पौधे, उपभोक्ता में जंतु और इसमें सूक्ष्म जीव अपघटक में आएंगे। इसको थोड़ा सा जूम इन करेंगे, आप स्पष्ट तौर पर देख सकेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन एक स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र का उपभाग नहीं है, ठीक है। पर्वत पारिस्थितिकी तंत्र, सागरीय पारिस्थितिकी तंत्र, निम्न स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र, अर्धशुष्क पारिस्थितिकी तंत्र। तो ये सागरीय पारिस्थितिकी तंत्र इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, क्योंकि देखिए स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र की बात करते हैं, आइए डिफरेंस को समझते हैं इसको। प्रकृति में पारिस्थितिकी तंत्र दो प्रमुख श्रेणियों में विभाजित होता है, स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र और जलीय पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है। पर्वत पारिस्थितिकी तंत्र, निम्न स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र और अर्धशुष्क पारिस्थितिकी तंत्र स्थलीय परितंत्र के ही उपभाग हैं, पार्ट्स हैं। सागरीय पारिस्थितिकी तंत्र सबसे ज्यादा क्षेत्र पर फैला है। सागरीय यानी कि महासागर पारिस्थितिकी तंत्र सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र होता है, इसलिए उसके अंतर्गत इसको शामिल नहीं किया गया है। करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है खाद्य श्रृंखला, फूड चेन में मानव कहाँ है? तो मानव शाकाहारी मांसाहारी दोनों है, यानी कि प्राथमिक और द्वितीयक उपभोक्ता दोनों है, तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर समझना है कि जो फूड चेन है, यहाँ पर खाद्य श्रृंखला की जो बात कर रहे हैं, एक्चुअल में सही डेफिनेशन क्या है, तो क्या है, हर जीवधारी भोजन के लिए एक दूसरे पर निर्भर रहता है, ठीक है। यही निर्भरता जब क्रमिक रूप से आगे बढ़ती है तो इसे आहार या फिर खाद्य श्रृंखला भी कहते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंस क्या है, पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा के संचालन के लिए जरूरी है। जैसे जैसे आप देखेंगे पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का संचालन आगे की ओर होता, होता जाता है, ऊर्जा का ह्रास होता जाता है, ठीक है। अब आधुनिक अवधारणा चार्ल्स एल्टन के द्वारा प्रस्तुत की गई दो प्रकार से, वो है खा-, चराई खाद्य श्रृंखला, दूसरी है अपरत खाद्य श्रृंखला, ठीक है। इसको जब डेप्थ में कभी मेंस वगैरह में पढ़ेंगे तो वहां जरूरत पड़ेगी, फिलहाल ये इंपॉर्टेंट ऊपर है, वो देख लिया हमने पीटी के लिहाज से, ठीक है। अब यहाँ पर हमने देखा ही है क्या है, खाद्य श्रृंखला में मनुष्य प्राथमिक होने के साथ साथ द्वितीय उपभोक्ता भी है। अब प्रा-, यहाँ पर तीन उपभोक्ता जो है वो कैसे कैसे समझिए, ठीक है। अब यहाँ पर खाद्य श्रृंखला में पोषी स्तर होते हैं, यानी कि स्वपोषी प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता, तृतीय उपभोक्ता। प्राथमिक उपभोक्ता अगर हम डिफाइन करें तो क्या होता है, शाकाहारी जो पौधों को खाते हैं, द्वितीय उपभोक्ता छोटे मांसाहारी जो प्राथमिक उपभोक्ता को खाते हैं, वहीं तृतीय उपभोक्ता बड़ा मांसाहारी है। इसलिए खाद्य श्रृंखला में मनुष्य प्राथमिक होने के साथ साथ द्वितीय उपभोक्ता भी है। और द्वितीय उपभोक्ता कौन है, जो पौधे, उत्पाद और मांस दोनों पर निर्भर रहते हैं। इसलिए मनुष्य प्राथमिक और द्वितीय दोनों उपभोक्ताओं के अंतर्गत आता है, मांसाहारी भी है और शाकाहारी भी है।
ठीक है, अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक घटकों में कौन उत्पादक घटक है? गाय, मोर, बाघ और हरे पौधे। Among the biotic components of the ecosystem the producer system is cow, peacock, tiger and green plants. इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन डी, यानी कि हरे पौधे जो है जैविक घटक में ये उत्पादक घटक कहलाते हैं पारिस्थितिकी तंत्र में। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पर इस प्रश्न का देखेंगे उत्तर क्या है। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी तंत्र के संदर्भ में निम्नलिखित तथ्यों पर विचार कीजिए। स्वपोषी यानी कि स्वपोषणज, जिसको हम production at the autotroph level is said to be primary productivity, यानी कि स्वपोषी स्तर पर उत्पादन को प्राथमिक उत्पादकता कहा जाता है। द्वितीय उत्पादकता का संदर्भ परपोषी परपोषी स्तर के उत्पादन से है। सही कथन पूछ रहा है कौन सा, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। इस प्रश्न का उत्तर है आपका ऑप्शन सी, यानी कि दोनों कथन आपके पारिस्थितिकी तंत्र के संदर्भ में एकदम करेक्ट हो जाते हैं, there is no any doubt. ठीक है, यहाँ पर दिया गया प्राथमिक उपभोक्ता परपोषित जंतु होते हैं जो स्वपोषित पौधों यानी कि प्राथमिक उत्पादक द्वारा उत्पन्न जैविक तत्वों से अपना आहार ग्रहण करते हैं, जबकि द्वितीयक उपभोक्ता प्राथमिक उपभोक्ता से तृतीय उपभोक्ता प्राय द्वितीयक उपभोक्ता द्वारा उत्पन्न जैविक तत्वों से अपना आहार प्राय करते हैं। ठीक है, अब आज के होमवर्क को देख लीजिए, एक प्रश्न दे रही हूँ आपको, नोट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य सही सुमेलित नहीं है, यानी कि सेंचुरीज जो है ना वो सही तरह से नॉट करेक्टली मैच्ड है। एक तरफ पक्षी विहार दिया गया, एक तरफ उनका स्थान दिया गया है। ठीक है, जैसे समसपुर के सामने रायबरेली, नवाबगंज के सामने इलाहाबाद, बखिरा के सामने जो पक्षी विहार है संत कबीर नगर, इसके बाद सांडी के सामने हरदोई। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो फिलहाल के लिए इस लेक्चर को यहाँ पर समाप्त करते हैं। आशा करती हूँ आपको चीज़ें समझ आई होंगी। कुछ चीज़ों में अस्पष्टता है तो बताइएगा। और जो एंशिएंट हिस्ट्री के जिस लेक्चर के दौरान मैंने आपसे दो प्रश्न या एक प्रश्न जो भी पूछा था उसको कल की वीडियो में आपको दिखा दूंगी। अभी तक आपने इस वीडियो को पूरा नहीं देखा है, लास्ट वीडियोस को नहीं देखा है, तो प्लीज़ उन्हें जाकर देखिए। और उनको देखने के लिए, हमारे साथ निरंतर जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। तो हमारे YouTube channel study for civil services को सब्सक्राइब करें। और अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है जो कि है at the rate study for civil services, इसको भी ज्वाइन करें ताकि सारे वीडियोस के लिंक इत्यादि आपको वहां पर अपडेट होते रहेंगे। आप निश्चिंत होकर बस टाइम टू टाइम पढ़ते रहिए। निरंतर हमारे साथ बने रहें, अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत।